नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel target CivilServices में। तो आज है 24 अगस्त और मध्य प्रदेश के डेली करंट अफेयर में आज हम 24 अगस्त से जितने भी करंट अफेयर बनेंगे तो उन पर डिस्कस करेंगे, तो लेक्चर ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों, इसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, ये है हमारा Telegram Channel, इस पर डेली 20 क्वेश्चन का क्विज होता है, जिसमें 10 क्वेश्चन मध्य प्रदेश जीके से रहते हैं, जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे भी जा चुके हैं और एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट रहते हैं। 5 क्वेश्चन मध्य प्रदेश करंट अफेयर से रहते हैं और 5 क्वेश्चन नेशनल करंट अफेयर से रहते हैं। तो देखिए, इस टाइप से इसका रिजल्ट निकलता है। और जो कल टेस्ट हुआ था हमारा इकतालीसवां टेस्ट, उसमें फर्स्ट रैंक नीरज की आई है, सेकंड रैंक काजल की आई है, सॉरी सेकंड रैंक योगेश्वरी की आई है और थर्ड रैंक आई है काजल की। ठीक है दोस्तों, आप भी इस क्विज में पार्टिसिपेट कर सकते हो। Telegram Channel की लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हमने जो कल करंट अफेयर पढ़े थे उसका रिवीजन कर लेते हैं, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे आज के करंट अफेयर। तो पहला क-, पहला क्वेश्चन था हमारा, हाल ही में किस राज्य के द्वारा विद्युत प्रहरी योजना लागू की जा रही है? तो ये हमारी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या गया था? Option number A. Next question था, नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, मध्य प्रदेश के किस जिला चिकित्सालय को राष्ट्रीय गुणवत्ता मानक सर्टिफिकेट प्राप्त हुआ है? उज्जैन जिला चिकित्सालय, सिवनी जिला चिकित्सालय और विदिशा जिला चिकित्सालय तीनों को। तो इसका आंसर क्या हो गया था? Option number D. Next question था, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किस जिले में भारत माता का मंदिर बनाने की घोषणा की है? तो ये मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, हाल ही में श्री रघुनंदन शर्मा द्वारा लिखित, ये पूर्व राज्यसभा सांसद भी है, तो इनके द्वारा लिखित आज़ादी बनाम फांसी अथवा कालापानी का विमोचन किसके द्वारा किया गया है? तो ये किया गया है मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी के द्वारा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या गया था? Option number A. Usha Thakur Madhya Pradesh की संस्कृति मंत्री है, गिरीश गौतम मध्य प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष है, मंगूभाई पटेल हमारे मध्य प्रदेश के राज्यपाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, राष्ट्रीय हस्तशिल्प पुरस्कार के लिए युवा शिल्पकार बिलाल खत्री का चयन हुआ है, तो इनका संबंध मध्य प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो ये धार डिस्ट्रिक्ट से है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो गया था? ऑप्शन नंबर डी, और ये है धार डिस्ट्रिक्ट के बिलाल खत्री जो कि युवा शिल्पकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, हाल ही में 17 अगस्त को गौहर महल भोपाल में स्पेशल हैंडलूम एक्सपो 2021 का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? तो ये गोपाल भार्गव जी के द्वारा किया गया है। तो इसका आंसर क्या था? ऑप्शन नंबर ए। और गोपाल भार्गव के पास कौन सा विभाग है? तो लोक निर्माण एवं कुटीर ग्रामोद्योग मंत्री है गोपाल भार्गव। ठीक है, उषा ठाकुर संस्कृति अध्यात्म एवं पर्यटन मंत्री है, विश्वास सारंग चिकित्सा शिक्षा मंत्री है और मोहन यादव उच्च शिक्षा मंत्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, मध्य प्रदेश में टैलेंट सर्च 2021 अभियान का शुभारंभ कब किया जाएगा? तो ये आज से किया जा रहा है, 24 अगस्त से स्टार्ट किया जा रहा है। ठीक है, तो याद रखिएगा टैलेंट सर्च 2021 अभियान का शुभारंभ कब से किया जा रहा है?
तो ये 24 अगस्त से। किस राज्य सरकार के द्वारा किया जा रहा है? तो मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, मध्य प्रदेश राज्य के होनहार खिलाड़ी अमित कुमार का संबंध किस खेल से है? तो आर्चरी से है, यानी तीरंदाजी से है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा था? ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में भारतीय तीरंदाजी टीम ने cadet youth world archery championship में स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किस जिले में स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी की स्मृति में भव्य और विशाल स्मारक बनाने की घोषणा की है? तो ये मध्य प्रदेश के ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन था, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पचहत्तरवें वर्ष की पूर्णता पर किस जिले में संविधान निर्माता डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर की प्रतिमा का वर्चुअल अनावरण किया? तो ये नरसिंहपुर में। तो इसका आंसर क्या गया था? ऑप्शन नंबर सी। चलिए दोस्तों, अब स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर। तो आज के करंट अफेयर में पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस राज्य सरकार ने छात्राओं को कॉलेज में प्रवेश करने पर लाडली लक्ष्मी योजना के तहत बीस हजार रुपए देने की घोषणा की है? तो ये हमारी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने। तो इसका आंसर क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। अच्छा, क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है, हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने छात्राओं को कॉलेज में प्रवेश करने पर लाडली लक्ष्मी योजना के तहत कितने रुपए देने की घोषणा की है? तो बीस हजार रुपए देने की घोषणा की है। किस योजना के तहत? लाडली लक्ष्मी योजना के तहत। बात करें दोस्तों लाडली लक्ष्मी योजना की, तो लाडली लक्ष्मी योजना की हमारी मध्य प्रदेश सरकार ने कब शुरुआत की थी? तो ये की थी 2007 में। ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, तो याद रखिएगा 2007 में हुई थी लाडली लक्ष्मी योजना की शुरुआत। तो देखिए, बालिका जन्म के प्रति जनता में सकारात्मक सोच, लिंग अनुपात में सुधार, बालिकाओं की शैक्षणिक स्तर तथा स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार तथा उनके अच्छे भविष्य की आधारशिला रखने के उद्देश्य से मध्य प्रदेश में दिनांक 1/4/2007 में लाडली लक्ष्मी योजना लागू की गई थी। और योजना के अंतर्गत बालिका के नाम से पंजीकरण के समय से लगातार पाँच वर्षों तक छः छः हजार रुपये मध्य प्रदेश लाडली लक्ष्मी योजना निधि में जमा किए जाएंगे, अर्थात कुल राशि रुपए कितने? तीस हजार रुपये बालिका के नाम से जमा किए जाएंगे। और बालिका के कक्षा छः में प्रवेश लेने पर दो हजार रुपये की राशि, कक्षा नौ में प्रवेश लेने पर चार हजार रुपये की राशि और कक्षा ग्यारहवीं में प्रवेश लेने पर छः हजार रुपये की राशि तथा बारहवीं कक्षा में प्रवेश लेने पर छः हजार रुपये ई पेमेंट के माध्यम से किया जाएगा। और अंतिम भुगतान रुपए एक लाख बालिका की आयु इक्कीस वर्ष होने पर तथा कक्षा बारहवीं परीक्षा में सम्मिलित होने पर भुगतान की जाएगी, किंतु शर्त यह होगी कि बालिका का विवाह अठारह वर्ष की आयु में पूर्ण न हो। तो देखिए, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने 22 अगस्त 2021 को रक्षाबंधन के मौके पर ऐलान करते हुए कहा है कि विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में दाखिला लेने वाली छात्राओं को बीस हजार रुपए दिया जाएगा। यह राशि लाडली लक्ष्मी योजना के तहत दी जाएगी। इस योजना का लाभ उठाने के लिए सबसे पहले छात्राओं को आवेदन करना होगा और यह आवेदन ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में किया जा सकता है।
और ऑफलाइन आवेदन के लिए छात्रों को आंगनवाड़ी में लोक सेवा केंद्र जैसे महिला बाल विकास अधिकारी आदि से संपर्क करना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस जिले के डॉक्टर अर्जुन शुक्ला का नाम हार्वर्ड वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज हुआ है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश की संस्कारधानी जबलपुर के है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, और ये है डॉक्टर अर्जुन शुक्ला, ठीक है, जबलपुर डिस्ट्रिक्ट के। तो देखिए, नर्मदा शोध व विभिन्न प्रसंगों पर छह वर्षों से कार्य कर रहे हैं डॉक्टर अर्जुन शुक्ला ने दूसरा वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाकर शहर को गौरवान्वित किया है। 19 जुलाई को दस्तावेज के सत्यापन पश्चात हार्वर्ड वर्ल्ड रिकॉर्ड लंदन में डॉक्टर अर्जुन ने अपने नाम का परचम लहराया और शासकीय विज्ञान महाविद्यालय जबलपुर के गोल्ड मेडलिस्ट छात्र व सुधार्थी व शासकीय विज्ञान महाविद्यालय के प्राणीशास्त्र विभाग में सात वर्षों से शिक्षण सेवाएं दे रहे डॉक्टर अर्जुन सबसे कम उम्र के ऐसे शोधकर्ता है जिन्हें वैज्ञानिक अनुसंधान जागरूकता के लिए सबसे अधिक संस्थानों और संगठनों से सम्मानित व संबद्ध किया गया है। इस हेतु अर्जुन का नाम हार्वर्ड वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज हुआ है। और देखिए, वर्ष 2021 में दूसरा वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाले डॉक्टर अर्जुन पिछले सात वर्षों में देश विदेश की 105 राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों से सम्मानित शैक्षणिक शोध हेतु संबंध हो चुके हैं। डॉक्टर अर्जुन को सामाजिक न्याय व अधिकारिता मंत्रालय New Delhi, the global human rights foundation व नीति आयोग द्वारा सितंबर में आयोजित भारत सरकार के सबसे बड़े पुरस्कार समारोह में भारत भूषण सम्मान से भी विभूषित किया जाएगा। और देखिए, डॉक्टर अर्जुन कहते हैं कि अगर आप असफलता से निराश हो चुके हैं और ऐसा सोच रहे हैं कि सब कुछ यहीं खत्म हो गया है, तो सफल व्यक्तियों के जीवन से सीख ले सकते हैं और आपको पता चलेगा कि आप जिन सफल व्यक्तियों की तरह सफल होना चाहते हैं उन्होंने अपने जीवन में कितनी असफलता देखी है और उसके बाद सफल हुए हैं। संघर्ष के पीछे मत भागिए, क्योंकि भविष्य में जब आपकी कहानी लिखी जाएगी तो वो और बेहतर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस जिले की ज्योति रात्रे ने 15 अगस्त को अफ्रीकी महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी माउंट किलिमंजारो पर तिरंगा लहराया है? तो ये किस डिस्ट्रिक्ट की है दोस्तों? तो ये हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल की है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए, भोपाल की ज्योति रात्रे ने 15 अगस्त को अफ्रीकी महाद्वीप की सबसे ऊंची पर्वत चोटी किलिमंजारो, इसकी ऊंचाई कितनी है? पाँच हज़ार आठ सौ पंचानवे मीटर है। तो यहाँ पर तिरंगा लहराकर एक अनूठा कीर्तिमान स्थापित किया है। और बावन साल की है ये ज्योति रात्रे। इन्होंने पिछले महीने ही यूरोप की सबसे ऊंचे पर्वत माउंट एल्ब्रूस, जो कि पाँच सौ बावन मीटर है, इस पर विजय पताका लहराई थी। उनचालीस दिनों में दो महाद्वीपों की सबसे ऊंची चोटी पर चढ़ने का रिकॉर्ड उन्होंने अपने नाम पर कर लिया है। ज्योति भारत से तीन सदस्यीय दल के साथ 8 अगस्त 2021 को निकली थी और उनकी एक बेटी है और इसी साल उन्होंने अमेरिका से भूगर्भ विज्ञान में पीएचडी हासिल की है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मध्य प्रदेश के किस जिले में बिम्स्टेक यूथ वाटर स्पोर्ट्स प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी? तो ये की जाएगी हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, भोपाल, भोपाल की बड़ी झील में। बिम्स्टेक की फुल फॉर्म क्या होती है? Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic Technical and economic corporation. इसमें कितनी कंट्रीज है? तो इसमें सात कंट्रीज है। कौन कौन सी? तो हमारा प्यारा भारत है, ठीक है, नेपाल है, श्रीलंका है, भूटान है, बांग्लादेश है, म्यांमार है और थाईलैंड है। तो बिम्स्टेक में कितनी कंट्रियां हैं? सात कंट्री है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय बांग्लादेश की राजधानी ढाका में है। ऑफिशियल लैंग्वेज कौन सी है? इंग्लिश है। और अभी बिम्स्टेक की चेयरमैनशिप किसके पास है? तो ये श्रीलंका के पास है। यहाँ के सेक्रेटरी जनरल कौन है अभी? तेंजिन लेकपाल है। और इसकी स्थापना कब हुई थी बिम्स्टेक की? 6 जून उन्नीस सौ सत्तानवे को हुई थी। और देखिए बात करें हम बिम्स्टेक समिट की, तो फर्स्ट समिट कहाँ पर हुई थी? ये थाईलैंड में हुई थी। कब हुई थी? 2004 में हुई थी। जो सेकंड समिट है ये कहाँ पर हुई थी? इंडिया में हुई थी। और कब हुई थी? 2008 में हुई थी। थर्ड समिट कहाँ पर हुई थी? म्यांमार में हुई थी। और कब हुई थी? 2014 में हुई थी। और जो फोर्थ समिट है वो नेपाल में हुई थी और कब हुई थी? 2018 में हुई थी। और जो फिफ्थ समिट होने वाली है 2022 में, वो कहाँ पर होने वाली है? श्रीलंका में होने वाली है। ठीक है, तो याद रखिएगा। तो देखिए भोपाल के बड़े तालाब में पहली बार सात देशों के वाटर स्पोर्ट्स खिलाड़ी अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करेंगे। और नवंबर माह में मध्य प्रदेश राज्य वाटर स्पोर्ट्स एकेडमी में बिम्स्टेक यूथ वाटर स्पोर्ट्स प्रतियोगिता का आयोजन होगा। खेल मंत्री श्रीमती यशोधरा राजे सिंधिया ने बताया कि बिम्स्टेक वाटर स्पोर्ट्स प्रतियोगिता में सात देश कौन कौन से? नेपाल, भूटान, म्यांमार, थाईलैंड, बांग्लादेश, श्रीलंका, भारत देश भाग लेंगे। और इसमें याटिंग, कयाकिंग, कैनोइंग तथा रोइंग की प्रतियोगिताएं होगी। और 2003 में एशियन कयाकिंग कैनोइंग ओपन अंतर्राष्ट्रीय वाटर स्पोर्ट्स प्रतियोगिता जिसमें तेरह देशों ने भागीदारी की थी। श्रीमती यशोधरा राजे सिंधिया ने बताया है कि पूर्व में यह आयोजन मार्च 2020 में होना था, लेकिन कोरोना के कारण इसे स्थगित कर दिया गया था। और देखिए दोस्तों, कल का हमारा क्वेश्चन था पानीपत का तीसरा युद्ध कब लड़ा गया था? तो ये लड़ा गया था 14 जनवरी 1761 को। ये MPPSC 2013 में पूछा भी जा चुका है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। और देखिए दोस्तों, सभी लोगों ने बहुत अच्छा आंसर किया है। और आज का जो सबसे अच्छा आंसर किया है, एक तो प्रीति ने किया है और एक राधिका चौहान, दोनों ने बहुत अच्छा आंसर किया है। तो देखिए इनके द्वारा बताया गया है कि पानीपत का तीसरा युद्ध अहमद शाह अब्दाली और मराठा सेनापति सदाशिव राव भाव के बीच में हुआ था। और इसकी डेट क्या थी? 14 जनवरी 1761। और ये युद्ध किस किसने जीता था? तो ये जीता था अहमद अहमद शाह अब्दाली ने जीता था। और पानीपत किस राज्य में आता है? तो ये आता है हरियाणा में। देखिए दोस्तों, पानीपत के तीन युद्ध हुए थे। जो प्रथम युद्ध हुआ था पानीपत का, वो कब लड़ा गया था? 21 अप्रैल 1526 को। किसके किसके बीच? इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच लड़ा गया था। और विजय किसकी हुई थी? यहाँ पर बाबर की हुई थी। और जो पानीपत का द्वितीय युद्ध है वो 5 नवंबर 1556 को हुआ था। किसके बीच? हेमू और अकबर की सेना के बीच हुआ था। और यहाँ पर जीत किसकी हुई थी? तो ये हुई थी अकबर की, ठीक है। और जो पानीपत का तीसरा युद्ध है तो ये 14 जनवरी 1761 को लड़ा गया था। अहमद शाह अब्दाली और मराठा मराठा सेनापति सदाशिव राव भाव के बीच में लड़ा गया था। यहाँ पर जीत किसकी हुई थी? तो अहमद शाह अब्दाली की हुई थी। और दोस्तों आज के लिए आपका क्वेश्चन है, बेतवा नदी निकलती है, ठीक है, ये MPPSC 2020 में पूछा भी जा चुका है।
तो इसका आंसर पूरा डिटेल में दीजिएगा। अरावली पहाड़ियों से, सतपुड़ा पहाड़ियों से, विंध्यन पहाड़ियों से या पश्चिमी घाट से। और दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.